ब्रधाश्रम में मास्क लगाकर अपने माता-पिता से मिलने गए एक व्यक्ति से गाड ने कहा आपको तो पूरा मुह ड़क कर आना चाहिए था मित्रों मैं आपको जो कहानी सुनाने के लिए पस्थित हुआ हूँ वो कहानी है खलीली जिबरान की दूसरी भशा ये कहानी का शीर्षक है इससे पहले मैंने आपको विना शीर्षक के एक छे लाइनों की लवकथा सुनाई ये लवकथा कैसी लगी आप हमें बताईएगा खलीली जिबरान की कहानी सुनाना शुरू करूँ उससे पहले मैं आपसे आग्रह कर लेता हूँ या आप अगर पहली बार चैनल पर आया है तो सब्सक्राइब कीजेगा और घंटी का बटन दावाकर सारे नोटिफिकेशन को और नोटिफिकेशन को आउन कीजेगा खलीली जिबरान की ये लवकथा मैं अपने कॉलकाता वाले प्यारे से 65 साल के धियुवा दीप ठापूर को समर्पित करता हूँ मेरे साथ आप इश्वर से कामना कीजे कि वो शीक्र स्वस्थ हूँ सुनिय कहानी दूसरी भाषा मुझे पैदा हुए अभी तीन निम गए थे और मैं रेश्मी जूले में आराम से लेटा हुआ था और संसार को भग अच्रज भरी निगाओं से देख रहा था असपास की दुनिया को एक नई दुनिया को समझने की कूशिस कर रहा था तभी मेरी मा ने आया से पूछा कैसा है मेरा बेटा मा अस्वस थी कुछ दिनों उन्हें विस्तर पर बिना कामकाच के आराम करना था कि आया ने उत्तर दिया वो खूब मजे में है अभी-अभी मैंने उससे दूद पिलाया है हस खेल रहा है अब तक मैं उससे तीन बार दूद पिला चुकी हूं मैंने इतना खुश्दिल बच्चा पहले कभी नहीं देखा मुझे आया की बात पर बहुत दुस्सा आया और मैं जोर से चिल्लाने लगा मा यह जूट बोल रही है इसने मुझे जो दूद पिलाया वो बहुत कसहला और कड़वा था इसके इस्तनों में से मुझे दुर्गन महसूस हो रही थी यह ढूटी है पर मेरी मा को मेरी बात समझ नहीं आया क्योंकि मैं जिस दुनिया से आया था वो इस दुनिया की भाशा नहीं थी ना मेरी बात को मा समझ सकी और ना आया उसके बाद मैं जब 21 दिन का हुआ तो मेरा नामकरन संसकार लखा गया नामकरन के लिए बुलाया गया पादरी मेरी मा से बुला आपको तो बहुत प्रसन होना चाहिए क्योंकि आपके पुत्र ने इसाई परिवार में जन्म लिया है वो जन्म से ही इसाई है मैं इस भाद पर बहुत आश्चर चकित हुआ मैंने उस पादरी से कहा तब तो स्वर्ग में बैठी तुमारी मा को बहुत दुखी बहुत निराश होना चाहिए क्योंकि तुम एक इसाई परिवार में जन्मे नहीं थे बाद में परिवर्टित हुए इसाई बने किन्तु पादरी को भी मेरी भाषा समझ में नहीं आई धीरे धीरे मैं बड़ा होने लगा साल दो साल पांस साल तभी एक जोतिशी ने मेरी मा से कहा कि तुम भागेशाली हो जो ऐसे पुत्र को जन्म दिया है तुम्हारा बेटा बड़ा होकर एक राजनेता बनेगा पूरी दुनिया का मार्दर्शन करेगा इसकी लोग पिरियता होगी मैं फिर भीतर से चिलाया और मैंने का नहीं मैं तो बड़ा होकर एक संगीत कार बनना चाहता हूँ संगीतकार बनुबा। संगीत के अलावा मैं कुछ और सोच भी नहीं सकता। कुछ नहीं केवल और केवल एक संगीतकार। किन्तो मेरी बात को किसी ने गंभीरता से नहीं किया। मेरी तुतलाती हुई आवाज को दरकिनार कर दिया गया। मा और जूतिशी मुस्कराकर अपनी बाते करवे लगे। करीब तैंतिस साल बाद मेरी मा, मेरी आयरा और वो पादरी इस दुनिया में नहीं रहे। संसार से अलविदा हो गए। किन्तो वो जूतिशी अभी जीवित है। एक रोज वो मुझे एक धर्मिस्थल के मंदिव के ये ग्रीजा भर के दर्माजे पर निकलता हुआ मिला। और मेरी तरफ मुखातिक होकर बोला, मैं बहुत पहले से जानता था। मैंने तुम्हारी मा को बच्पन में ही बता दिया था। कि तुम बड़े होकर एक महान संगीत कार बनोगे। और मैंने सहे जिया उस जोतिश अचारे पर, एस्ट्रोज़त पर उस जोतिशी पर विश्वास कर लिया। मैं मुश्कुरा दिया। मैंने नमन किया उसको। क्योंकि मैं स्वेम भी उस दुनिया की भाषा अब तक भूल चुका था। तो कैसी लगी आपको यह कहानी। दोनों कहानियों के विशह में आप जरूर बताईएगा। और यह दोनों लग कथाएं। मैंने आपको आज दो लग कथाएं सुनाई। आप बताईएगा कि आपको कौन सी लवकता ज्यादा अच्छी लगी। एक टिपणी दीजिएगा। और पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। पहली बार आया तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद, शुक्रिया, जयहिन, वन्यमात्र।